जी मैं, तो आपके लाइफ की जर्मी बहुत ही ब्यूटीफुल रही है, बहुत ही परिश्रम से भरी हुई रही है तो मैं आपसे पूछना चाहती हूँ कि इसका जवाब अगर आप ना देना चाहें तो कोई बात नहीं लेकिन मैं ये कोशन अपने आने वाले हर गैस्ट से पूछती हूँ ताकि दूसरों को भी एक वो हिम्मत मिले कि जब हम अपनी मुश्किल परिस्थितियों से गुजरते हैं तो उसको भी ओवरकम किया जा सकता है, ऐसा नहीं कि आप उसी में डूबे रही है तो मैं आपसे पूछना चाहती हूँ मैं कि आपकी लाइप का कोई सबसे डिफिकल्ट पेज रहा है जिसको डील करना बहुत मुश्किल रहा हो और अगर रहा है तो पिर आपने उसको कैसे डील किया जी सोनिका जी जैसा कि मैं बता देना चाहूंगी कि मैं अभी एक कैंसर पेशेंट हूं और अप्रेल दो हजार पंदरा में मुझे कैंसर ड्रेस्ट कैंसर डाइग्नोज हुआ था तो इसके बावजूद जब 2015 में मुझे एक कैंसर डाइग्नोज हुआ तो वो जो इसके बावजूद जब 2015 में मुझे कैंसर डाइग्नोज हुआ तो मेरे लिए बहुत ही शोकिंग था उस टाइम बे मुझे लगा कि पताने में किस तरीके से पहले जैसा हो पाऊंगी या नहीं और जिस वक्त मेरा ये पूरा ट्रीटमेंट चला मुझे कीमोथ्रेपी मेरा ओप्रेशन हुआ कीमोथ्रेपी के बाद मेरे सारे हेर्स जैसे निकल गए थे तो मुझे लगा कि मैं किस तरीके से अपनी इस हालत को लेकर मैं उन बच्छों के सामने में पीचर्स के सामने में उस सोसाइटी में कैसे जाँ नहीं तो यह मेरे बड़ा डिपकल्ट उस टाइम लगा लेकिन मैं के अंदर यह बहुत मैंने दृट संकल्प किया, मैंने अपने आपको मचवूत किया, कि मैं पहले से भी बेहतर बन कर पहले से भी ज बहुत सारे लेडीज के साथ मेरी काउंसलिंग होती रहते हैं, जिनको भी इस तरह की प्रॉब्लम आती है, कि वो कहते हैं, आप इतनी बिंदास और मस्त जीवन कैसे जी रहे हैं, तो मैं सब को बोलती हूँ, कि जीवन और मृतू जो है, वो उपर वाले के हाथ में, वो जरू कुछ नहीं है, आप खुश रहिए, आप मस्त रहिए, आप इंदास जीवन को जीए, और बिमारी एक इस नॉर्मल डिजिस, बिमारी आम है, चलती रहेगी, कोई बात ने इसके साथ मस्त रहिए, और मैंने कभी पीछे मुर के नहीं देखा, कि मुझे कैंसर हुआ था और मै कहीं नहीं लगता कि मैं जो है, थोड़ा सुस्त होगी हूई हूँ या थोड़ा सा, मुझे नहीं लगता, मैं उतनी ही एक्टिवली आज भी काम करते हूँ, तो वो मेरे लिए थोड़ा सा डिटिकल्ट फेस है, बट नौ आम पर्फेक्टली ओल राइट और मैं पहले से भी लाइव की इंस्पायर कर सकते हैं, आप किसी भी हग तक इतने ही जिंदा दिली से आपने अपनी लाइव को जिया है, ओके मैं, क्योंकि आपको रागिनी गायान में पर्फम इस्थान पर आप्त हुआ था, तो क्या आप लाइव हमें कुछ भी सुना सकते हैं, दो लाइन, आपकी फेवरेट रागिनी गी, चलिए ओकी, अगर आप सुनाना चाहें तो, एक लाइन में जुरू सुना दूंगी, हरियान भी रागनी है, रागनी हरियान भी ही है, आप पता नहीं इसको समझ पाएंगे या नहीं, फिर भी मैं दो लाइन गुन गुनाओंगी, देमाब ओ धूमा आवे से तारी में, महारी चंद्री के रैन दुखे पागी, तु धूना ठाले, ओ बापाजी, ओ धूमा आवे से तारी में जब आप गाते हैं, तो आपके फेस पे एक जो खुशी दिखती है, वो बहुत ही खुबसूरत लगती है, जो इसमाइल के साथ आप गाते हैं, क्योंकि यह जो प्लेटफोर्म है, यह वीमन इपावर्मेंट पे बेस्ट है, तो लास्क में मैं आपसे पूछना चाहती हूँ क्योंकि इस प्लेटफोर्म से आप बाकी की वीमन को कुछ मैसेज देना चाहेंगी ना? जी, मैं कहना चाहँगी कि सभी महिलाएं, सभी वेमन अपनी पावर को पहचाने, खुद को अपने इंदर जो शक्ती है, जो उनके अंदर कैलिबर है, जो उनके अंदर चम्ताय हैं, उनको पहचाने, किसी भी तरीके से खुद को पुर्षों से कमने आके, कोई ऐसा काम नही है जिसको सिर्फ पुर्ष कर सकते हैं महीलाई नहीं कर सकते हैं आप बिल्कुल हर काम को काम कर सकते हैं और आप बहुत सशक्त हो सिर्फ आपको खुद को पहचानने की जरूरत है अपनी शक्तियों को पहचानो अपने योगताओं को पहचानो और हर फिल्ड में आप आगे जाँगी अनेकों हमारे महीलाओं के फेवर में अनेकों कानून बने हैं, बहुत सारे हमारी जो है अमें सरकार की तरफ से कहीजिए राइट्स मिले हैं तो कभी भी हम उन राइट्स को मिस्यूज ना करें। उनका सही जगे पे सही उप्योग करें क्योंकि बहुत सारा ऐसा भी देखने को आता है तो महिलाओं से मैं ये भी गुजारिश करूंगी और हमेशा ये कहूंगी कि ये आधी चमेन और आधी आसमान पर आप लोगों का भी हथ है और आप हर वो काम कर सकते हैं जो पुरिश करते हैं किसी भी तरीके से अपने आपको खुद को कम पुरिशों से मत आके हर फिल्ड में आगे बढ़ने का प्यास करें इस देश के विकास में और समाज के उत्थान में अपनी स्क्रिय भूमी का वो सरूर निमाएं और आगे बढ़कर आएंगे बिल्कुल मैं एक बहुत ही ब्यूटिफूल मेंसिज आपने दिया है बहुत अच्छा सेशन रहा मैं आपके साथ बहुत जिंदा दिल है आप बहुत पॉजिटिव है आप आप हमेशा ऐसे ही प्रोथसाहित करते रहें समाज में ऐसे ही अपना योगदान देते रहें बहुत सारे लोग आई सिंक आज इंस्पायर होने वाले हैं और अगर मैं आपके पास होती तो शायद मुझे आपके चरण करने का भी मुका मिलता लेकिन यहां से मैं नहीं कर सकती हूं हम लोग काफी दूर दूर है तो मैं गोल्डन मेंगो रियली स्टोरीज की तरफ से मैंने हमेशा अपने गुरुओं का बहुत आधर किया है जिसने भी गुरु आज तक की भूमी का आज तक मेरे जीवन में रही है क्योंकि गुरु जो होते हैं वो हमारी सोसाइटी को डिजाइन कर रहे होते हैं तो जो भी गुरू सिखाते हैं, वो मेरे लिए बहुत माइने रखता है, और एक ऐसी ही गुरू ने आज अपना जीवन मेरे साथ शेयर किया है, जिसका मोका मुझे मिला, तो मैं आपको उसके लिए बहुत-बहुत तहे दिल से धन्यावाद करना जाती हुगा. थानक यू सोनेका जी, आपके इस असीम प्रेम के लिए, आपके इस अपनेपन के लिए और आपने मुझे ये मुझे ये मुझे इए, ये फ्रेटफर्म दिया, इसके लिए थानक यू सो मच, and love you a lot, बचेश. तो इसी के साथ आज आज आपसे विदा लेते हैं और फिर मिलेंगे आपसे एक नए रियल सक्सेस स्टोरी के साथ तब तक आप भी हसते रहें, मुस्कुराते रहें और स्वस्त रहें और स्वस्त रहें धन्यावाद थांक यू सो मुझ